हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल Be English Tanker में। गाइस, आज जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ वो है रेजोल्यूशन, जो कि हर व्यक्ति करता है जब नया साल आता है। इसका मीनिंग होता है संकल्प। ठीक है, जब भी नया साल आता है हर व्यक्ति, चाहे वो स्टूडेंट हो, कोई जॉब कर रहा हो, चाहे वो बूढ़ा हो, जवान हो, हर कोई कहता है, हर रेजोल्यूशन लेता है कि नया साल पे मैं ये करूँगा, मैं जिम जाऊँगा, मैं डाइट करूँगा, मुझे पतला होना है। इस तरह से जो भी वो संकल्प लेते हैं वो स्टार्ट करते हैं, लेकिन बहुत कम लोग इसमें आगे बढ़ पाते हैं। बहुत लोग तो बीच में ही छूट जाते हैं, है ना, यही होता है। तो सबसे पहले तो सबको मेरी तरफ से हैप्पी न्यू ईयर। सबका साल जो है, ये जो आया है नया साल, सबका बहुत अच्छा हो, अच्छे से आप स्टडी करें और हर चीज़ को आप दिल से सीखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जल्दी से लाइक कर दीजिए और जो लोग चैनल पे नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि ऐसी ही वीडियो आपको एवरीडे और हर साल मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। रेजोल्यूशन मीन्स होता है संकल्प। Every student often set resolutions on new year. प्रत्येक छात्र अक्सर सेट होता है तय करना, मीन्स फर्स्ट फॉर्म है सेट करता है, तय करता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट। रेजोल्यूशन मीन्स संकल्प को तय करता है, ऑन पर, न्यू ईयर मीन्स नए साल पर। ठीक है, प्रत्येक छात्र अक्सर नए साल पर संकल्प तय करता है। बेसिकली मीन्स मूल रूप से, अ न्यू ईयर रेजोल्यूशन एक नए साल का संकल्प, is made. Is made means is के साथ थर्ड फॉर्म लगी है, पैसिव है, प्रेजेंट का, ठीक है, किया जाता है जब वन वांट्स, वन मीन्स कोई, वांट्स है फर्स्ट फॉर्म के साथ एस लगा है, वांट होता है चाहना, चाहता है, टू करेक्ट ठीक करना, <clears throat> the mistakes गलतियों को, वे they have done उन्होंने जो की है, हैव के साथ थर्ड फॉर्म लगी है, प्रेजेंट परफेक्ट। ठीक है, आ है, ई है, ए है का सेंस बैठता है, डन मीन्स करना होता है, तो मीन्स की है या फिर वो कर चुके हैं। ठीक है, ये सेंस आएगा। The past year पिछले साल, जो बीता हुआ साल है, पिछले साल में, और do means करना, कुछ, इन अ मोर ज़्यादा, ऑर्गेनाइज्ड मीन्स संगठित, मैनर होता है संगठित, मैनर मीन्स नियमबद्ध रूप से, ढंग से, ठीक है। अब इसको समझते हैं अच्छे से। Basically a new year resolution is made, मूल रूप से नए साल का जो संकल्प है वो किया जाता है जब कोई ये चाहता है, अपनी गलतियों को ठीक करना चाहता है, ठीक है। जब कोई अपनी गलतियों को ठीक करना चाहता है जो वो कर चुके हैं पिछले साल में, और कुछ ज़्यादा संगठित मीन्स संगठित मीन्स होता है नियमबद्ध रूप से ढंग से करने के लिए, ठीक है ना। जब वो हम अपनी गलतियों को सुधारने के लिए कुछ ज़्यादा अच्छा करना चाहते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, रेजोल्यूशन, ठीक है ना। I have noted down a few resolutions, मैंने नोट किए हैं नीचे कुछ संकल्प जो I would like to take this year. मैं I would like means चाहूँगा, ठीक है। जहां भी आप I would like देखें उसका जो मीनिंग बैठेगा वाक्य के अंत में वो होगा चाहूँगा। टू टेक मीन्स लेना, इस साल। इस I have noted down means मैंने नीचे कुछ संकल्प लिखे हैं, नोट किए हैं जो मैं लेना चाहूँगा इस साल, ठीक है। वुड लाइक टू मीन्स जहां भी आप देखें तो इसका मीनिंग होता है चाहूँगा। The most important is to be organised, <clears throat> सबसे महत्वपूर्ण is to be, ठीक है। Is means है, टू बी जहां भी आप टू बी के साथ थर्ड फॉर्म को देखें तो मीन्स वो जो काम है वो अभी हुआ नहीं है, होना बाकी है, ठीक है। मीन्स होना, अभी हुआ नहीं है, होना, क्या होना, नियमबद्ध। इस चीज को समझना है। टू बी मीन्स होना। देखिए सबसे महत्वपूर्ण है कि नियमबद्ध होना। सो that ताकि, I finish मैं खत्म करता हूं अपना काम समय पर, ठीक है, ताकि मैं अपना काम जो है वो समय पर खत्म कर पाऊं। The most important is to be means होना, क्या होना, नियमबद्ध होना, ताकि जो मैं अपना काम है वो मैं समय पर खत्म कर पाऊं। Secondly I would like to, अब देखिए दूसरा, I would like मैं चाहूंगा, टू बी होना, अभी हुआ नहीं है, होना, इस चीज को समझना है, ठीक है ना। अ गुड रीडर, एक अच्छा पाठक, मीन्स रीडर, बुक्स को रीड करने वाला क्या होता है, reader. This time I have decided, इस समय मैंने, I have decided, have के साथ थर्ड फॉर्म है, कौन सा टेंस है ये, प्रेजेंट परफेक्ट है। डिसाइड होता है निर्णय लेना, मीन्स निर्णय लिया है, निर्णय लिया है या फिर ले चुका हूं कि I will spend, मैं, विल के साथ फर्स्ट फॉर्म है, फ्यूचर इंडेफिनेट है, स्पेंड मीन्स होता है बिताना, तो मीन्स बिताऊंगा, ठीक है, मैं बिताऊंगा कुछ समय, इन मीन्स में, इन अ डे दिन में, एक दिन, टू रीड पढ़ने में, कुछ किताबें जो will improve, that will improve means improve होता है सुधारना, सुधारेंगी। गी का सेंस क्यों आया, क्योंकि विल लगा है, फ्यूचर इंडेफिनेट है। My knowledge मेरे ज्ञान को और रुचि को, interest in reading means पढ़ने में, ठीक है। इसको दोबारा समझते हैं एक बारी। This time I have decided, इस समय मैंने निर्णय लिया है कि मैं बिताऊंगा कुछ समय, ठीक है, दिन में किताब, कुछ किताबें पढ़ने में जो सुधारेंगी मेरे ज्ञान और रुचि को पढ़ाई में, ठीक है। अनदर एरिया, दूसरा क्षेत्र जो I would like to improve, मैं चाहूंगा सुधारना, my self means अपने है, विद the access means ज़्यादा समय जो मैंने बिताया ऑन इंटरनेट, ठीक है। इंटरनेट तो आप समझते ही क्या होता है, गूगल पे सर्च करना, इंटरनेट पे हम इंस्टाग्राम बहुत कुछ देखते हैं, उस पे जो मैंने नया मैंने जो ज़्यादा समय उस पे बिताया है उसको सुधारूं सुधारना चाहूँगा। I would like to improve myself is with the excess time spend on the internet. Along with the internet, along with साथ में, ठीक है, इंटरनेट के साथ the other electronic item, दूसरी दूसरी इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक जैसे item that has addicted me, ठीक है, वो भी आप जानते हैं इलेक्ट्रॉनिक क्या होता है, चीजें जो that has addicted means आदि हो गया हूं, आदि हो चुका हूं। एडिक्टेड होना मीन्स हैज के साथ थर्ड फॉर्म लगी है, प्रेजेंट परफेक्ट है, आदि हो चुका हूं, ठीक है। मैं is the cell phone है, वो क्या है, वो सेल फोन, मोबाइल जो हम हमेशा देखते रहते हैं, ठीक है ना, कि उसका आदि हो चुका हूं, उसको भी मैं सुधारना चाहूंगा। I spent hours talking, मैंने बिताए बिताए, सेकेंड फॉर्म है, सिंपल पास्ट है, घंटों बात करने में, ओवर फोन मीन्स फोन पर, ठीक है, फोन पर घंटों मैंने बात करने में बिताए। Not realising, ठीक है, ना महसूस किया, the harmful means जो उसके खतरनाक इफेक्ट प्रभाव, ठीक है, it causes means कारण बनते हैं, ठीक है, खतरनाक प्रभाव के कारण बनते हैं। I spent मैंने बिताए घंटों बात करने में फोन पर, ये ना महसूस उनके उसके जो खतरनाक प्रभाव थे उसको ना महसूस किया। It causes means जो कि इसका कारण बनते हैं। एंड और वेस्ट my और बर्बाद किया मेरा समय और पैसा, ठीक है, अपना समय और पैसा जो है वो मैंने मैं बर्बाद करता हूँ, जो कि इसके कारण बनते हैं। <coughs> I have decided मैंने निर्णय लिया है, लिया है to cut it down means कटौती करने का, ओनली फॉर एसेंशियल्स, ठीक है, इसका कटौती करने का मैंने निर्णय लिया है, सिर्फ एसेंशियल्स मीन्स ज़रूरी कामों के लिए। इसका जो यूज करूंगा मैं किससे करूंगा, ज़रूरी कामों के लिए, एसेंशियल्स के लिए, for only essentials. And will और विल के साथ देखते हैं कौन सी फॉर्म है। फर्स्ट फॉर्म है स्पेंड मीन्स बिताना, बिताऊंगा क्योंकि विल है, ठीक है ना, बिताऊंगा। The remaining means क्या होता है, शेष समय, रिमेनिंग टाइम मीन्स शेष समय, जो बाकी शेष समय रह जाएगा। फॉर सम, फॉर मीन्स के लिए, कुछ यूजफुल उपयोगी कार्यों के लिए, और टू स्पेंड बिताना ज़्यादा, क्वालिटी मीन्स मूल्यवान समय, विद my family, ठीक है, अपने परिवार के साथ। इसको समझते हैं। Will spend the remaining time, जो शेष समय रहेगा, ठीक है, उपयोगी कार्यों के लिए मैं उसको बिताऊंगा, और ज़्यादा जो है मूल्यवान समय है जो मैं अपने परिवार के साथ बिताऊंगा, ठीक है, उसके साथ बिताना, ये मेरा रेजोल्यूशन है। This time, इस समय, I am determined, मैं मैं क्या हूँ, मैं प्रतिबद्ध हूँ, मैं प्रतिबद्ध हूँ। I am determined to stick means डटे रहना, टू my resolution अपने संकल्प से के साथ, ठीक है, अपने संकल्प से मैं प्रतिबद्ध हूँ, अपने संकल्प के लिए डटे रहने के लिए, और गेट my self corrected, अपने आप को ठीक करने के लिए, टू बी मोर बेटर, होने के लिए ज़्यादा बेहतर छात्र। ठीक है, उसके लिए मैं क्या हूँ, प्रतिबद्ध हूँ। I am determined to stick my resolution, अपने संकल्प से डटे रहने के लिए और अपने आप को ठीक करने के लिए, to be more better student, और ज़्यादा बेहतर छात्र बनने के लिए, बोथ फॉर my self, दोनों अपने लिए और अपने परिवार के लिए और समाज के लिए। ठीक है, मैं किसके लिए प्रतिबद्ध हूँ? समाज के लिए, परिवार के लिए, अपने लिए, अपने आप को बेहतर छात्र बनाने के लिए, अपने आप को ठीक करने के लिए और अपने संकल्प पर डटे रहने के लिए। I am determined, मैं प्रतिबद्ध हूँ। तो ये होता है रेजोल्यूशन जो हम हर व्यक्ति नए साल पे लेता है कि मैं इस साल शुरुआत से ही ये काम करूंगा और मैं पक्का करके दिखाऊंगा। ठीक है, तो ये था एक paragraph Resolution के ऊपर। I hope आपको अच्छा लगा और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा गाइस। तो प्लीज़ इसी तरह से अपनी प्रैक्टिस को जारी करें। नए साल में ये प्रॉमिस करें अपने आप से कि हम मुझे इंग्लिश सीखना है और अच्छे से सीखना है। और सबको मेरी तरफ से happy new year, God bless you.